हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि पशुओं में किसी भी तरह का यदि थनैला रोग हो जाए, किसी भी तरह का, तो उसमें आप उन दो इंजेक्शनों का उपयोग साथ में ज़रूर करवाना चाहिए। यदि आपको थनैला रोग में सबसे अच्छा रिजल्ट लेना है या यदि पशु में थनैला रोग हो गया है उसको आप जल्दी ठीक करना चाहते हैं तो उन दो इंजेक्शनों का उपयोग अपने वेटरनेरियन से ज़रूर करवा लें ताकि बेटर रिजल्ट देखने को मिले। कौन से इंजेक्शन आते हैं, उसकी कितनी डोज होती है, किस तरह के सिम्टम्स यदि पशु में थनैला रोग में देखने को मिले तो उस स्थिति में आप उस इंजेक्शन का उपयोग कर सकते हैं। आज की वीडियो के अंदर आपको डिटेल से बताया जाएगा। वीडियो लंबी होगी, स्किप करे में देखना, पूरा देखना। इस चैनल पर नए जुड़े हैं तो पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब, साथ में बेल आइकन ऑल, और इस तरह की वीडियो को शेयर भी जरूर करें ताकि पशुपालकों और वेटरनेरियन को फायदा भी हो। देखो, पशु में किसी भी तरह का थनैला थनैला रोग है, जिस प्रकार से क्लिनिकल मेस्टाइटिस हुआ, सब क्लिनिकल मेस्टाइटिस हुआ, एक्यूट मेस्टाइटिस हुआ, क्रोनिक मेस्टाइटिस हुआ या अदर किसी तरह का मेस्टाइटिस यदि पशु में हो गया है तो उस स्थिति में भी आप उन दोनों इंजेक्शनों का उपयोग साथ में करा सकते हैं। आपने देखा होगा कि यदि थनैला रोग जिस तरह से यदि पशु में एक्यूट स्टेज में होता है तो पशु की गादी है वह कठोर हो जाती है, थन भी हार्ड हो जाते हैं या बहुत ज़्यादा स्वेलिंग आ जाती है। जैसे यदि उसको हाथ लगाते हैं तो दर्द महसूस करता है। कई बार तो थन से दूध की जगह पानी आता है, छींचड़े आते हैं, मवाद आती है। इस तरह के भी यदि सिम्टम्स यदि पशु में देखने को मिल रहे हैं तो भी आप उन इंजेक्शनों का प्रयोग पशुओं में करवा सकते हैं। इन्हीं के साथ साथ आपने देखा होगा कि कई बार पशुओं के जो थन है बहुत बड़े हो जाते हैं फूल करके, जैसे तीन थन सही है, एक थन बहुत ज़्यादा बड़ा फूल करके मोटा हो जाता है, तो उस स्थिति में भी उस तरह के इंजेक्शन का सबसे अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। कई बार यदि पशुओं को देखा होगा कि यदि आप अपने पशुओं को जिस प्रकार से अदर इन्फेक्शन की वजह से पशुओं में मेस्टाइटिस हो जाता है, तो फाइब्रोटिक मेस्टाइटिस हो, फाइब्रोसिस मेस्टाइटिस हो या किसी तरह फंगल इन्फेक्शन की वजह से हो या माइकोप्लाज्मा की इन्फेक्शन की वजह से यदि मेस्टाइटिस हो तो भी आप उस तरह के इंजेक्शन का उपयोग पशुओं में करवा सकते हैं। देखो, यदि आप जो अदर ट्रीटमेंट कर रहे हैं, क्योंकि मेस्टाइटिस एक ऐसा रोग होता है, थनैला रोग पशु के लिए सबसे ज़्यादा खतरनाक होता है और पशुपालक के लिए सबसे ज़्यादा महंगा खर्चा वाला थनैला रोग होता है। यदि शुरुआती स्टेज में यदि आप ये इंजेक्शन यदि ट्रीटमेंट जो भी करवा रहे हैं उनके साथ में यदि ये इंजेक्शन लगवा रहे हैं तो पशु को जल्दी रिकवरी लेगा, पशु जल्दी ठीक होगा। और रही बात आपके पशु में जो बार बार थनैला रोग हो रहा है उसको भी कंट्रोल करने का काम करेगा। तो सबसे पहले जो मैं इंजेक्शन बता रहा हूँ वह इंजेक्शन है जिस तरह से आपको दिख रहा है सी मेक या जो एस्कॉर्बिक एसिड विटामिन सी का इंजेक्शन, यानी एस्कॉर्बिक एसिड विटामिन सी का इंजेक्शन पशुओं में थनैला रोग, किसी भी तरह का थनैला रोग हो उसके अंदर रामबाण इंजेक्शन है। तो विटामिन सी जिसके अंदर एस्कॉर्बिक एसिड होता है, ये आप अपने पशुओं में थन से संबंधित कोई भी दिक्कत है तो आप प्रयोग कर सकते हैं। देखो विटामिन सी क्या करती है, विटामिन सी क्या करती है कि पशुओं में होने वाले जो मेस्टाइटिस हैं, उनको थनैला रोग है वो बैक्टीरियों से होता है, तो उन बैक्टीरियों को कंट्रोल करने का काम करती है। कहने का मतलब है कि उस पशु को इम्यूनिटी बढ़ाने का काम करती है। बैक्टीरिया का कंट्रोल में एंटीबायोटिक करती है, लेकिन ये क्या करती है कि पशु की इम्यूनिटी बढ़ाती है। तो इम्यूनिटी बढ़ाती है तो आपके पशुओं में जो बैक्टीरिया की वजह से यदि जो थनैला रोग हुआ है तो उसमें जो भी यदि आप साथ में एंटीबायोटिक इंजेक्शन लगा रहे हैं तो उनका रिजल्ट आपको, जैसे यदि आप अकेले लगा रहे हैं तो उसको आपको जिस प्रकार से डेढ़ गुना रिजल्ट मिला, यदि आप ये लगा रहे हैं साथ में सीमेक तो इसका रिजल्ट आपको दो से ढाई गुना यानी कई गुना रिजल्ट आपके पशु में देखने को मिल सकता है। यदि आप सपोर्ट थेरेपी के तौर पर विटामिन सी का इंजेक्शन यदि साथ में प्रयोग करवाएंगे तो इम्यूनिटी बढ़ाने का काम करती है। किसी भी तरह के यदि पशु में जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन, वायरल इन्फेक्शन है, उनको भी ये कंट्रोल करने का काम करती है। तो थन से संबंधित कोई भी दिक्कत है तो विटामिन सी का सबसे बड़ा रोल होता है। वैसे विटामिन सी के बारे में मेरे चैनल पर डिटेल सी वीडियो बनी हुई है, वो भी आप जा कर के देख सकते हैं। लेकिन इसकी डोज देनी कितनी है, जैसे लार्ज एनिमल्स हैं, बड़े पशु हैं, गाय भैंस हैं, तो उनको आप 15 एम एल से लेकर के 20 एम एल, ज़्यादा बॉडी वेट है तो 25 एम एल इंट्रामस्कुलर ये इंजेक्शन पशुओं में लगाया जा सकता है। देखो विटामिन सी का इंजेक्शन है, ये इंट्रामस्कुलर भी लगता है, इंट्रावेनस भी लगता है और सबकट भी लगता है। तो आप किसी भी रूट से आप इस इंजेक्शन का प्रयोग अपने पशुओं में अपने वेटरनेरियन से करवा सकते हैं। सबसे बेस्ट है, चाहे आपका पशु प्रेग्नेंट हो या नॉन हो, दोनों स्थिति में ये इंजेक्शन पशुओं में काम करता है। फर्स्ट इंजेक्शन हो गया विटामिन सी। अब देखो दूसरा इंजेक्शन है, वह इंजेक्शन होता है Tylosin injection. जो टाइलोसिन जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, जिसके अंदर साल्ट हो, Tylosin Tartarate हो, जो कि ज़्यादातर दो सौ बीस परसेंट के अंदर उपयोग में लिया जाता है। तो Tylosin Tartarate इंजेक्शन है वह मेस्टाइटिस के अंदर सबसे अच्छा रिजल्ट देने वाला इंजेक्शन है, क्योंकि कई इस तरह की जो एंटीबायोटिक इंजेक्शन है जो कि टाइलोसिन की तरह काम नहीं करती हैं। तो यदि आप साथ में टाइलोसिन दे रहे हैं तो आपके पशु में अलग ही रिजल्ट देखने को मिलेगा।
क्योंकि Tylosin injection क्या होता है कि माइकोप्लाज्मा के इन्फेक्शन को ख़त्म कर देता है। तो माइकोप्लाज्मा के इन्फेक्शन से पशुओं में मेस्टाइटिस देखने को मिलता है। तो इसमें क्या होता है, यदि आप माइकोप्लाज्मा से इन्फेक्शन की वजह से यदि पशुओं में मेस्टाइटिस है, थनैला रोग है, उसमें आप यदि एंटीबायोटिक या अदर इंजेक्शन लगा रहे हैं लेकिन आपको रिजल्ट नहीं मिल पा रहा है, तो उस स्थिति में आप या जो मैंने बताया कि ये दोनों इंजेक्शन यदि आप साथ में यदि प्रयोग करवा रहे हैं सपोर्ट थेरेपी के तौर पर, तो सबसे अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। अब माइकोप्लाज्मा इन्फेक्शन की वजह से आपने देखा होगा कि कई बार जो गाय भैंस के जो थन हैं वह बहुत ही ज़्यादा सूज करके बहुत ज़्यादा मोटे हो जाते हैं, हाथ में भी नहीं आते हैं, यानी बहुत ज़्यादा मोटे हो जाते हैं, उनमें दर्द भी होता है, कई बार स्वेलिंग भी आ बहुत ज़्यादा आ जाती है, स्वेलिंग तो आती रहती है। तो उस केस के अंदर आपको Tylosin injection यदि उपयोग में नहीं करेंगे तो आपको रिजल्ट मिलने वाला नहीं है जितना आप एंटीबायोटिक से लेना चाहते हैं। तो आप Tylosin injection साथ में लगाएं। अब देखो Tylosin injection की डोज कितनी होती है। यदि जो लार्ज एनिमल्स हैं, बड़े पशु हैं, गाय भैंस हैं, तो उनमें आप 15 ml से लेकर के 20 ml only on intramuscular इस इंजेक्शन का प्रयोग पशुओं में करवा सकते हैं। जैसे भेड़ बकरियों में इस तरह की दिक्कत है, भेड़ बकरियों में बहुत ज़्यादा दिक्कत देखने को मिलती है, तो इसकी डोज 3 से 5 ml इंट्रामस्कुलर भेड़ बकरियों में भी दी जाती है। इसी तरह से 3 से 5 ml vitamin C का इंजेक्शन भी भेड़ बकरियों में लगाया जाता है। चाहे आपके बड़े पशु हों चाहे छोटे पशु हों, सभी में, चाहे प्रेग्नेंट हो या दूध देने वाले पशु हों, सभी में ये इंजेक्शन का प्रयोग पशुओं में करवाया जा सकता है। देखो इनका साइड इफेक्ट तो है नहीं, बेटर रिजल्ट है, लेकिन एक और बताना चाहता हूँ कि जो Tylosin injection है इसको आप कभी भी किसी दूसरे इंजेक्शन के साथ मिला करके, घोल करके, भूल कर भी नहीं लगाना है, इस बात को ध्यान में रखना है। क्योंकि Tylosin injection को यदि आप दूसरी एंटीबायोटिक इंजेक्शन या अदर किसी भी तरह के इंजेक्शन के साथ मिला करके लगा देंगे तो पशु में बहुत ही इस तरह के साइड इफेक्ट अलग देखने को मिल सकते हैं। तो आपको एक अकेला इंजेक्शन, एक साइड में आपने विटामिन सी का इंजेक्शन लगा दिया, दूसरी साइड में आपने टाइलोसिन लगा दिया, और यदि आप अदर इंजेक्शन ले रहे हैं तो वो दोनों साइड पुट्ठों में लगा दिए। इस तरह से पशुओं में ये इंजेक्शन लगाए जाते हैं। और ये इंजेक्शन जब पशु में लगाया जाता है, यदि पशु में ज़्यादा दिक्कत है तो इस तरह के इंजेक्शनों का प्रयोग एक दिन छोड़ करके आप 2 से 3 बार भी करवा सकते हैं यदि आपको बेटर रिजल्ट लेना है तो, क्योंकि टाइलोसिन पशुओं में किसी भी तरह के इन्फेक्शन को रोकने में भी काम करता है। तो ये वीडियो जितना हो सकता है पशुपालक या वेटरनरी है उनके साथ शेयर करें। इसी तरह की वीडियो यदि आपको चाहिए नीचे जाके कमेंट में लिखिए, आपको इसी के अनुरूप वीडियो मिल जाएगी। इसी तरह से वीडियो देखते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।